घुटने, कमर, एड़ियों के दर्द और कूल्हे के दर्द से तो लगभग हर घर में कोई ना कोई एक व्यक्ति ज़रूर परेशान है। और स्पेशली अगर हम बात करें कि घुटने का जो दर्द होता है, एक एज के बाद, और बहुत सारे लोगों को तो हमने देखा है अब ये कॉमन सी समस्या हो गई है। तो इसके लिए बहुत सारी दवाएँ आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक हम लगातार खाते हैं या फिर घुटना ट्रांसप्लांट कराते हैं, लेकिन कोई भी आराम नहीं होता। और कंडीशन ये होती है कि लोग चलने फिरने में बिल्कुल असमर्थ हो जाते हैं। ऐसा लगता है कि पैर बिल्कुल बेकार हो गए हैं, ना सो पाते हैं ना बैठ पाते हैं ढंग से। और इसकी वजह से इतनी प्रॉब्लम होती है कि हम कहीं आ जा नहीं सकते हैं, हमेशा पैरों में दर्द, सूजन बना रहता है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ जो ये एक औषधि शेयर करूँगी, वैसे तो आपने बहुत सारी चीज़ें यूट्यूब में देखी होंगी और इसके पहले भी हमने कई चीज़ें शेयर की है, क्योंकि हमारे माता जी के पैरों में बहुत दिक्कत थी और लगातार इसके लिए हम आयुर्वेदिक चीज़ें, अंग्रेजी दवाएँ, होम्योपैथिक लगातार चलती रहती थी। लेकिन बस जो आराम रहता था कुछ परसेंट ही रहता था, 10 से 15 परसेंट, लेकिन जो दर्द रहता था उससे रिलीफ नहीं होता था। तो आज फ्रेंड्स इसीलिए मैं आपके साथ जो ये आज ये रेमेडी शेयर करूंगी, ये है फ्रेंड्स काला गोंद सियाह, और ये आपको मार्केट में मिल जाएगा, आसानी से मिल जाएगा। तो आप इस वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखें, ध्यान से सुनें कि आप जल्दबाजी में वीडियो को देख लेते हैं कि हाँ इन्होंने बताया काला गोंद सियाह और इसको हम खाएंगे सही हो जाएगा। तो इसको लेना कैसे है, बहुत सारी इसमें सावधानियां रखनी है। और फ्रेंड्स ये विश्वास के साथ आप एक बार इसको ट्राई करें कि जब आप इसको यूज करेंगे तो निश्चित ही किसी दर्द की दवा नहीं है, ये एक तरह से कहें तो जो गठिया मर्ज है, मर्ज की दवा है। और अगर आप इसको धैर्य के साथ इस्तेमाल करेंगे तो आपको पंद्रह दिन में आपको रिजल्ट समझ में आएगा कि हाँ, हमारे जो घुटने में चौबीस घंटे दर्द रहता था, लगता था काट रहा है अंदर से, उसमें आपको धीरे-धीरे प्रभाव दिखेगा और पाँच छः महीने में आपका जो घुटने का दर्द है वो उतरते हुए एड़ियों तक आ जाएगा और बिल्कुल सही हो जाएगा। और ये भी हमने सुना है कि घुटने के दर्द में होता है ये कि कहते हैं कि ग्रीस ख़त्म हो गई या जो भी प्रॉब्लम होती है, सब के लिए फ्रेंड्स आप एक बार विश्वास के साथ इसको ट्राई करें, क्योंकि ये आजमाया हुआ नुस्खा है। और हम बहुत जल्द आपको अपनी माता जी से भी मिलवाएंगे और वो खुद ही बताएंगे कि हमें कितना रिलीफ हुआ है। तो इसके पहले हमने इसको बनाया था लेकिन उन्हें इतना आराम मिला, तो दोबारा जब हमने लिया तो सोचा क्यों ना ये चीज़ें आपके साथ भी शेयर करें।
तो आपको ध्यान ये रखना है फ्रेंड्स कि जो ये काला गोंद सिया लेना है, सिया गोंद इसे कहते हैं, तो ये ओरिजिनल होना चाहिए, क्योंकि इसके पहले हमने दो तीन बार लिया था तो वो क्या हो गया था कि हमें ओरिजिनल नहीं मिल पाया था और जिस वजह से कोई लाभ नहीं हुआ था। तो ध्यान ये ज़रूर रखना है कि ये गोंद सिया जो लेना है ये ओरिजिनल लेना है, तो आप देख के पहचान लें। और लेने के बाद फ्रेंड्स हमने इसको रख दिया था धूप में, लगभग सौ ग्राम था, सौ ग्राम ही था अंदाज नापा हुआ था, क्योंकि ये हमने इसको ऑनलाइन मंगाया था। और ये देखिए अब थोड़ा सा सख्त बहुत होता है, तो इसको हमने एक घंटे के लिए धूप में रख दिया था। धूप में रखने से थोड़ा सा ये सूख गया है। अब इसको हम पहले तोड़ लेंगे छोटा-छोटा। अब सबसे ज़रूरी जो बात है फ्रेंड्स, इसको लेना कैसे है, यूज कैसे करना है, वो चीज़ हम आपके साथ अभी बताते हैं कि कैसे इसको यूज करना है, जो बहुत ही ज़रूरी है। और हम वीडियो बना रहे थे, मेरी छोटी वाली बिटिया भी कैमरा लेके वीडियो बना रही थी, तो हो सकता है इस वजह से वो भी दिख रही हो, क्योंकि घर में अगर बच्चे हैं तो ये सब कॉमन सी बात है। तो देखिए हमने इसको खूब छोटे-छोटे पीसेस में हमने तोड़ लिया, धूप में रख दिए थे। और सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी इसमें है, हमने देखा है इसमें खाने का तरीका और कैसे लेना है, क्या-क्या परहेज रखना है। तो सौ ग्राम है और एक दिन में हमें सिर्फ एक ग्राम की मात्रा ही लेनी है, एक ग्राम से ज़्यादा नहीं लेना है कि अगर आपने एक हफ्ते खाया तो आपको लगे कि हमें बहुत आराम हो रहा तो हम इसको थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा खाने लगे, ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है। तो वीडियो पे बने रहें। तो हमने छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लिया था। अब इसको हम डालेंगे मिक्सी के जार में, और जार के जार में डालने के बाद इसका खूब बारीक पाउडर बनाएंगे, क्योंकि पाउडर बना के ही इसको खाना है। वैसे इतना सख्त होता है कि खाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो इस बात का ध्यान रखते हुए कि आपका जार ना टूटे, तो छोटे-छोटे पीसेस करके इसको बारीक पीसना है। थोड़ा सा फ्रेंड्स टाइम लगता है पीसने में, क्योंकि ये महंगा भी बहुत आता है, तो बी केयरफुली ये ध्यान रखें कि ख़राब ना हो, मतलब कि फालतू में इधर-उधर गिरे ना। इस सावधानी के साथ हमने तो बहुत ही सावधानी के साथ इसको जब हम तैयार किए हैं दोबारा, तो बहुत सावधानी के साथ। तो आप देख सकते हैं कि हमने इसका बारीक पाउडर बना लिया है, और जार से ज़्यादा तो इसके ढक्कन में वो लग चुका है, एकदम चिपक गया, क्योंकि सख्त बहुत होता है। और जब ये गीला हो जाता है बहुत चिप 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 हो जाता है, क्योंकि गोंद है, सिया गोंद है, काला गोंद। और वैसे मार्केट में इसका नकली भी आता है, एलवा भी कहीं कहीं दे देता है। तो आपको सिर्फ यही ध्यान रखना है कि हमें लेना ओरिजिनल है। तो हमने वीडियो में पहले आपको दिखाया था कि देखने में कैसा दिखता है ये, तो आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, जब भी लें तो ओरिजिनल लें। अगर आपने ओरिजिनल नहीं लिया तो आपको कोई भी लाभ नहीं हुआ, क्योंकि हम इसके पहले काफ़ी परेशान हो चुके थे, तब हमें ये जाके कहीं ओरिजिनल मिल पाया है।
अब इसको हमने बारीक बारीक पीस लिया है। और जब फ्रेंड्स जो खाएंगे, जैसे कि हमारे माता जी के पैरों में, घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता था, साथ ही जो हाथ के कूल्हे थे उसमें बहुत दर्द रहता था, उसके लिए लगातार दवा भी चल रही थी, लेकिन जब से इन्होंने इसका यूज किया है उनको बहुत आराम है और हम मिलवाएंगे भी आपको। तो अब देखिए पाउडर हमने बना के तैयार कर लिया है। अब इसको लेना कैसे है? लेने के लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी बात है कि हमें सिर्फ एक ग्राम लेना है। तो ये तरीका है कि आप इस तरह से देखिए, तो इतना जो है हमने चाकू के नोक से लिया है, तो ये लगभग एक ग्राम है। एक तो तरीका आप ऐसे ले सकते हैं, और नॉर्मली आपको या तो नारियल पानी के साथ लेना है, या तो गुनगुने गुनगुने पानी के साथ, या नॉर्मल पानी के साथ। ध्यान रखिए कि पानी बहुत ज़्यादा ठंडा ना हो, ठंडे पानी के साथ नहीं लेना है। कहने का मतलब ये है कि नॉर्मल पानी होना चाहिए, या नारियल पानी मिल जाए, क्योंकि डेली तो नारियल पानी नहीं मिल पाता है, तो आप नॉर्मल पानी, ठंडा पानी बिल्कुल ना रहे, हल्का गुनगुना जैसे कहें। और दूसरा तरीका है कि जो हाथ की चुटकी है, जैसे हमने लिया है अभी, देखिए ये देखिए, ये भी लगभग एक ग्राम हो गया। और इतना ही बताया भी गया था कि एक ग्राम लेना है, एक ग्राम से ज़्यादा हमें नहीं लेना है। एक ग्राम सुबह लेना है, एक ग्राम शाम लेना है। उसको लेना कैसे है, ऐसे हाथों से निकालना है और निकाल के उसको जीभ में रख लेना है और ऊपर से आप पानी पी लें। वैसे भी जीभ में ये चिपक जाता है, जब हम इसको जीभ में रखते हैं ये चुटकियों से लेके, तो जीभ में चिपक जाता है। तो थोड़ा सा आप धीरे धीरे जब खाने लगेंगे तो ये नॉर्मल हो जाएगा, लेकिन जब फर्स्ट टाइम खाएंगे बहुत कसैला इसका टेस्ट होता है। तो बहुत सारे लोग ये सोचेंगे कि पता नहीं कौन सी चीज़ है, बता दिए। लेकिन फ्रेंड्स आप एक बार ट्राई करें, खुद ही ये दर्द से आपको आराम नहीं दिलाएगा, लेकिन ये मर्ज आपका धीरे धीरे बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि हम लोगों की तो ये कंडीशन थी कि ऑपरेट कराने का था कि अब ऑपरेट कराना है घुटना, दोनों घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द था हमारी माता जी को, और उनको लगभग साठ परसेंट से ज़्यादा आराम हो चुका है। एक बार उन्होंने सौ ग्राम लिया था, अब दोबारा ये हमने तैयार किया है उन्हीं के लिए। तो हमने सोचा जब अगर इतना रिलीफ है उनको, और अभी तो बहुत ज़्यादा आराम है, वो सुबह आसानी से उठ जाती हैं, चलती हैं, अपने सारे नित्य कार्य वो स्वयं कर लेती हैं। और पहले तो खड़े होने में उन्हें इतनी प्रॉब्लम होती थी, सारा दिन पैरों उसको सेंकती रहती थी, कहीं तेल लगाती थी, कहीं मालिश करती थी, कहीं सेकाई करती थी। तो कुछ नहीं करना है, बस खाने का तरीका और ओरिजिनल। और साथ ही इसको जब आप खाएं तो ध्यान रखें फ्रेंड्स कि आप घुटने के बल बैठ के कोई काम ना करें। जैसे घुटने के बल बैठ के आप पोछा ना लगाएं, कोशिश करें कुर्सियों में बैठें, और ज़्यादा देर तक आपको घुटने के बल बैठना भी नहीं है, इस बात का भी ध्यान रखें। साथ ही इसको किस पानी से लेना है ये भी बता दिए। थोड़ा सा ये अभी बचा हुआ था तो इसको अभी हम पीस लेंगे, क्योंकि चलनी से जो छलनी से छाना था तो थोड़ा सा जो दरदरा था वो निकल आया, उसको दोबारा से हम फिर से पीस के इसे मिला देंगे। तो आप इस तरह से लें इसको, और नॉर्मल पानी ठंडा न रहे और बादी चीज़ों को आप बिल्कुल बंद कर दें। आपको ये जब ख़त्म होगा सौ ग्राम, तीन महीने में आपको अपने आप आराम समझ में ध्यान रखें मात्रा की, ज़्यादा नहीं लेना है, जितना बताया गया है सिर्फ उतना लेना है। कि रिलीफ हो रहा है तो आप ज़्यादा लें, दोनों टाइम लेना है, सुबह शाम। तो बने रहिए, देखते रहिए, हम आपके साथ ऐसी ही जानकारी जो हमने ट्राई किया है, हमें उससे आराम मिला, आपके साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो कैसा लगा, जो नहीं समझ में आया आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। अगर फ़ायदा हुआ तो वो भी बताएं, लेकिन ध्यान रखना है कि ओरिजिनल लेना है, अगर नकली रहेगा तो कोई फ़ायदा नहीं करेगा। तो बने रहिए, देखते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम किसी नए वीडियो के साथ, किसी नए जानकारी के साथ। हमारा चैनल बिल्कुल अंत तक दे-, देखने के लिए, सहयोग देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।